एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स 25 प्रश्न आज लेकर आए हैं जो साइंस से संबंधित है, जो रेलवे, एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहे। फ्रेंड्स अभी से तैयारी में लगे रहें तो आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी, ठीक है। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर दबाएँ। तो चलिए 25 प्रश्न फटाफट देख लेते हैं। इस वीडियो का पहला प्रश्न क्या है, देखिए कि मलेरिया रोधी औषधि के रूप में काम आने वाला यौगिक कौन है? कौन है? तो क्लोरोक्वीन है, ठीक है, क्लोरोक्वीन। देखिएगा जो मलेरिया की दवाई होती है उसका कंपोजिशन देखिएगा तो उसमें क्लोरोक्वीन लिखा रहता है, ठीक है। तो प्रश्न क्या है कि मलेरिया रोधी औषधि के रूप में काम आने वाला यौगिक, ठीक है, यौगिक कौन है? तो क्लोरोक्वीन है। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि नदियों का जल वर्षा के जल से कठोर होता है क्यों? तो नदियों का जल है जो वर्षा के जल से कठोर होता है क्यों? तो क्योंकि इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण घुले होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि नदियों का जल वर्षा के जल से कठोर होता है क्यों? तो इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण घुले होते हैं, यही कारण है, ठीक है। अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन क्या है कि मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है। तो मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व क्या है? ऑक्सीजन है। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चार क्या है कि परिशुद्ध अल्कोहल कितना प्रतिशत प्रूफ होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। परिशुद्ध अल्कोहल कितना प्रतिशत प्रूफ होता है? तो 200 प्रतिशत प्रूफ होता है, ठीक है। अगला प्रश्न को देखिए कि एंजाइम मुख्य रूप से बने होते हैं। एंजाइम है जो मुख्य रूप से किससे बने होते हैं? तो एमिनो अम्ल अर्थात प्रोटीन। देखिए इसके बारे में डिटेल बता चुका हूं कि देखिए प्रोटीन है जो 20 प्रकार के अमीनो अम्ल से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। प्रोटीन की इकाई है जो क्या है? एमिनो अम्ल है। कभी कहीं एमिनो अम्ल दिया रहेगा, कहीं कहीं प्रोटीन दिया रहेगा, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। एंजाइम मुख्य रूप से किससे बना होता है? तो प्रोटीन से अर्थात एमिनो अम्ल से, ठीक है। तो 20 प्रकार के एमिनो अम्ल मिलकर प्रोटीन का निर्माण होता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि लार की प्रकृति कैसी होती है। तो देखिए लार की प्रकृति अम्लीय होती है या क्षारीय? तो लार की प्रकृति जो अम्लीय होती है, अर्थात इसका पीएच मान है जो क्या सात से कम है। सात से कम रहने पर क्या होता है? अम्लीय, और सात से अधिक रहने पर क्या होता है? क्षारीय हो जाता है, ठीक है। और सात जाता है तो उदासीन हो जाता है, ठीक है। तो लार की प्रकृति कैसी है? तो अम्लीय है, क्योंकि लार का पीएच मान कितना है ये भी याद रखें, ये भी पूछा जाता है। तो लार का जो पीएच मान होता है सिक्स पॉइंट एट होता है। तो लार की प्रकृति कैसी हो जाएगी? अम्लीय हो जाएगी। अगला प्रश्न को देखते हैं। देखिए तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? कंफ्यूज करने के लिए कहीं पर पाइन लिखा रहेगा, अंग्रेजी लिखा रहेगा, ठीक है। इसका हिंदी होता है चीड़, ठीक है। चीड़ तो सभी जानते हैं, आप इसे भी याद रखें। तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? यानी चीड़ के पेड़ से, यानी पाइन के पेड़ से, ठीक है, पाइन के पेड़ से।
पाइन मीन्स क्या होता है? चीड़, ठीक है, तो इसे भी आप याद रखें। अगला प्रश्न को देखते हैं कि एक माइक्रोन बराबर होता है, तो एक माइक्रोन बराबर कितना होता है? तो दशमलव जीरो जीरो एक मिलीमीटर होता है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। एक माइक्रोन बराबर कितना होता है? तो दशमलव जीरो जीरो वन मिलीमीटर होता है। अगला प्रश्न को देखते हैं। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तथा बेल आइकन को जरूर दबाएं। वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो लाइक कमेंट जरूर करें। देखिए प्रश्न नौ नंबर क्या है कि बीज बोते समय सामान्यतः काम में लाए जाने वाले उर्वरक में क्या होता है? तो क्या होता है? नाइट्रेट होता है। देखिए पेड़ पौधा है जो नाइट्रोजन को डायरेक्ट रूप में नहीं लेता है। प्रश्न इस तरह से पूछेगा कि पेड़ पौधे पेड़ पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं? तो नाइट्रिक, नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिएगा। तो प्रश्न है कि बीज बोते समय सामान्यतः काम में लाए जाने वाले उर्वरक में क्या होता है? तो नाइट्रेट होता है, ठीक है। और पेड़ पौधा है जो नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं? तो नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। ये प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। अगला प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न क्या है कि निर्जलीकरण के दौरान शरीर में कम होने वाले पदार्थ, निर्जलीकरण यानी डिहाइड्रेशन, ठीक है। जब डिहाइड्रेशन होता है तो शरीर में कौन सा पदार्थ कम हो जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सोडियम क्लोराइड, ठीक है। क्या क्या हो जाएगा? सोडियम क्लोराइड। निर्जलीकरण के दौरान शरीर में कम होने वाले पदार्थ सोडियम क्लोराइड है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि डीडीटी रसायन रसायन का उपयोग किया जाता है। डीडीटी रसायन का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो कीटनाशक के रूप में किया जाता है। इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है कभी-कभी, इसलिए इसे याद रखें। डीडीटी का क्या होता है? डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन होता है। डीडीटी का फुल फॉर्म क्या होता है? डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन। और ये प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट है कि डीडीटी का खोज किसने किया था? तो पॉल मुलर ने किया था, ये भी याद रखिएगा। डीडीटी का खोज किसने किया था? पॉल मुलर ने किया था। डीडीटी है जो किस लिए उपयोग किया जाता है? कीटनाशक के रूप में। अगला प्रश्न को देखते हैं, बारह नंबर प्रश्न क्या है? देखिए बारह नंबर प्रश्न है कि जल में अस्थायी कठोरता किसके कारण होता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोनों हमेशा याद रखिएगा, अस्थायी कठोरता और अस्थायी कठोरता। तो जल में अस्थायी कठोरता होता है कैल्शियम या मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट से, ठीक है, कैल्शियम या मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट से जल में अस्थायी कठोरता। उसी तरह से जल में अस्थायी कठोरता किसके कारण होता है? तो कैल्शियम का मैग्नीशियम के क्लोराइड या सल्फेट के कारण होता है, ठीक है, कैल्शियम का मैग्नीशियम के क्लोराइड या सल्फेट के कारण जल में अस्थायी कठोरता होता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौदह क्या है? देखिए प्रश्न नंबर चौदह है कि प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे अधिक किस प्रकाश में होती है? तो प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे अधिक किस प्रकाश में होती है? तो लाल प्रकाश में होती है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं।
प्रश्न नंबर पंद्रह क्या है कि लार में मुख्य रूप से पाए जाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो सभी जानते हैं कि लार में मुख्य रूप से टाइलिन नामक एंजाइम पाया जाता है, ठीक है। इसकी प्रकृति कैसे है अभी बता चुके हैं, लार की प्रकृति है जो अम्लीय है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न सोलह नंबर प्रश्न क्या है कि टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? हमेशा ये पूछा जाता है। तो टीबिया नामक हड्डी जो कहाँ पाई जाती है? तो पैर में पाई जाती है, ठीक है। टीबिया एक हड्डी का नाम है जो कहाँ पाया जाता है? तो पैर में पाई जाती है। अगला प्रश्न देखिए कि रिकेट्स नामक बीमारी किस विटामिन की कमी से होती है? देखिए रिकेट्स कभी कभी इसका इसका हिंदी सूखा रोग भी होता है, ठीक है। रिकेट्स के जगह सूखा रोग भी दिया हुआ रहेगा, तो ये बच्चों में होता है। तो रिकेट्स नामक बीमारी किस विटामिन की कमी से होती है? तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स अर्थात सूखा रोग होता है बच्चों में। अगला प्रश्न को देखते हैं कि मनुष्य में प्रतिदिन कितना लार स्रावित होता है? तो मनुष्य में प्रतिदिन कितना लार स्रावित होता है? तो डेढ़ लीटर लार लगभग स्रावित होता है, ठीक है। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है देखिए, अगला प्रश्न है कि श्वेत रक्त कणिकाओं ल्यूकोसाइट का जीवन काल कितने दिन का होता है? ठीक है, श्वेत रक्त कणिकाओं अर्थात क्या डब्ल्यू बी सी, तो डब्ल्यू बी सी का जीवन काल कितना होता है? दो से चार दिन तक होता है, जबकि आर बी सी का कितना होता है? एक सौ बीस दिन होता है, ठीक है। ये भी बता चुके हैं पहले, इसको भी याद रखें। तो श्वेत रक्त कणिकाओं अर्थात ल्यूकोसाइट का जीवन काल दो से चार दिन, जबकि लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल एक सौ बीस दिन होता है। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि लाल रक्त कणिकाओं आरबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है? पहले भी बता चुके हैं। तो देखिए लाल रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य है क्या? शरीर के हर कोशिका में ऑक्सीजन को पहुंचाना, ठीक है। देखिए लाल रक्त कणिकाओं में क्या होता है? हीमोग्लोबिन पाया जाता है, और बता चुके हैं इसे कि हीमोग्लोबिन है जो दो शब्द से मिलकर बना हुआ है, एक हीम और एक ग्लोबिन। तो हीम है उसके कारण लाल रंजक है, हीम के कारण लाल रंग होता है, और ग्लोबिन है जो प्रोटीन है, और ग्लोबिन प्रोटीन में कैपेसिटी होता है सी ओ टू अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन से संयोग करने के लिए, ठीक है। तो प्रश्न यहाँ क्या था कि लाल रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है? तो शरीर के हर कोशिका में ऑक्सीजन को पहुंचाना, ठीक है। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि एड्स की बीमारी की जांच के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? तो देखिए एड्स की बीमारी की जांच के लिए एलिसा टेस्ट किया जाता है। कौन सा टेस्ट? एलिसा टेस्ट। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि गैसों के दाब के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, गैसों का दाब मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो गैसों का दाब मापने के लिए मैनोमीटर, याद रखिएगा मैनोमीटर से गैसों का दाब मापा जाता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर तेईस देखिए क्या है कि पानी में ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो पानी में ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए हाइड्रोफोन का प्रयोग किया जाता है। किस यंत्र का? हाइड्रोफोन का। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं।
अगला प्रश्न है कि जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जल में तैरना न्यूटन के न्यूटन के किस, न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो न्यूटन के तृतीय गति नियम के कारण, ठीक है। सभी जानते हैं न्यूटन के तृतीय गति नियम क्या है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। तो प्रश्न यहाँ क्या था, इसे एक बार फिर से देख लिए कि जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो तृतीय नियम। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न पच्चीस नंबर प्रश्न को देखिए कि तेल जल के तल पर फैल जाता है, क्यों फैल जाता है? तो इसका रीजन क्या है कि तेल का जो पृष्ठ तनाव है जो जल से कम होता है, तेल का जो पृष्ठ तनाव है जो जल के पृष्ठ तनाव से कम होता है, यही कारण है कि तेल है जल के तल पर क्या होता है, फैल जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या है, पारा कितने ताप पर जमता है? ठीक है, इसका आंसर हमें आप कमेंट करके बताइएगा कि पारा का हिमांक, ठीक है, हिमांक यानी फ्रीजिंग पॉइंट, पारा का हिमांक यानी फ्रीजिंग पॉइंट अर्थात पारा कितने ताप पर जमता है, तो पारा कितने ताप, ताप पर जमता है, इसका आंसर हमें आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मिलता हूं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।